नमस्कार, स्वागत है आपका Live Khabar में। मैं हूँ आपके साथ पूजा झा। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। राजनेताओं पर तंज कसकर और विवादित बयान देकर सुर्खियाँ बटोरने वाली हिंदूवादी नेता साध्वी प्राची एक बार फिर सुर्खियों में आ गई हैं। दरअसल पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में गए कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू पर तंज कसा और कहा कि एक नाचने गाने वाले जोकर को पाकिस्तान भेजा है, जहाँ पूरा देश एक तरफ अटल जी के जाने के बाद गम में डूबा है, वहीं नवजोत सिंह सिद्धू पाकिस्तान जाकर वहाँ के प्रधानमंत्री से गले लगकर उन्हें बधाइयां दे रहे हैं। साथ ही साध्वी प्राची का मानना है कि हिंदुस्तान को कोई ना कोई किसी न किसी तरह से तोड़ने की कोशिश करना चाहता है। फर्रुखाबाद में बिजली विभाग के संविदा कर्मचारी बिजली विभाग के मुख्य कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन पर बैठ गए हैं। प्रदर्शनकारियों ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि 21 तारीख से उनकी नौकरी खत्म कर दी जाएगी, जिसके विरोध में ये सभी संविदा कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर धरना दे रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी जब रिटायर्ड फौजियों को लाइन मैन की नौकरी दी जा रही थी, तब उस समय भी उन सभी कर्मचारियों ने एक महीने तक विरोध प्रदर्शन किया था। वहीं मऊ जिले की प्रख्यात चिकित्सक डॉक्टर अलका राय की बहादुर बेटी शंभवी राय को दिल्ली में साल 2003 में स्वर्गीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया था और उसे अटल बिहारी वाजपेयी के निधन की खबर मिली तो उसकी आँखें नम हो गईं। शंभवी राय ने बताया कि वो दिन उसके जीवन का सबसे खुशी का दिन था। साथ ही कहा कि पुरस्कार मिलने के साथ अटल जी के साथ खाना खाने का अवसर भी उसे प्राप्त हुआ था। वहीं डॉक्टर अलका रॉय ने कहा कि बेटी को अटल जी के हाथों मिले सम्मान और उनके साथ बिताए पल आज भी उनकी आँखों को नम कर देते हैं। वहीं फर्रुखाबाद में थाना मऊ दरवाजा इलाके के हथियारपुर में ट्रैक्टर पर सवार होकर जा रहे कांवड़ियों पर कुछ दबंगों ने हमला बोल दिया, जिसमें करीब छह से ज्यादा कांवड़िया गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें लोहिया अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनमें से दो की हालत गंभीर है और गंभीर हालत के चलते उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया है। तो वहीं कुछ कांवड़ियों ने ट्रैक्टर के नीचे घुसकर अपनी जान बचाई है। बताया जा रहा है कि ट्रैक्टर निकलने को लेकर ये सारा विवाद हुआ था, जिसके बाद हमलावरों ने कांवड़ियों को घेर लिया और जमकर उनके साथ मारपीट की। वहीं कांवड़ियों का आरोप है कि हमलावरों ने उनकी नकदी और मोबाइल भी लूटे हैं।
ये रात लगभग 10 बजे के आसपास नवाबगंज थाना क्षेत्र से ये अलीगंज क्षेत्र के रहने वाले हैं, कांवड़िए आ रहे थे गंगा स्नान के लिए। तो रास्ते में ट्रैक्टर को ओवरटेक करने को लेकर के इनका पहले आपस में विवाद हुआ, मारपीट हुई। उसके बाद ग्रामीणों ने इनके साथ मारपीट की है, जिसमें से चार को ज़्यादा चोट आई है। फर्स्ट एड दिला करके इनको रिफर कराया जा रहा है।
वहीं अमरोहा के लुहारी भूड़ गाँव में एक युवक का शव ईख के खेत में पड़ा मिला, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। खेतों में काम करने गए लोगों ने जब शव को देखा तो पुलिस को सूचना दी। वहीं सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने हत्या की आशंका जताते हुए बताया कि युवक के गले में रस्सी के निशान और माथे पर चोट लगी हुई थी। फ़िलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं लोगों का कहना है कि मृतक को हसनपुर में भीख मांगते हुए भी देखा गया है।
तो फिलहाल तो इसकी जेब से चिल्लर और जैसी चीजें मिली, इससे पता चलता है कि भिखारी है और जैसा कुछ लोग एसपो सूचना मिली है कि हसनपुर में भीख माँगता देखा गया है, लेकिन अब पीएम के लिए भेजा जा रहा है, उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी, शिनाख्त का प्रयास किया जा रहा है, फिर उसके अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी। बिल्कुल गले पे गले पे एक निशान है जो स्पष्ट फोटोग्राफ हमने लिया, उसमें दिखाई दे रहा है, इसलिए फिर पीएम के लिए भेजा, भेजा जा रहा है, उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
जैसा हत्या हुई है।
मऊ में कलेक्टर सभा कक्ष में डीएम के निर्देशन में पीस कमेटी की बैठक बुलाई गई, जिसमें डीएम ने बकरी ईद और रक्षाबंधन के त्योहार को संपन्न कराने के लिए दोनों पक्षों को बुलाया और उनकी परेशानियों को समझा गया। वहीं पुलिस अधीक्षक ललित कुमार सिंह ने बताया कि कई त्योहार हमने शांतिपूर्वक निपटाए हैं, इसे भी हम शांतिपूर्वक ही निपटाएँगे। खबरों में फ़िलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.